गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स कल हम लोगों ने physical features of India chapter two geography class ninth शुरू करने की बात करी थी और आज जो है हम इसको शुरू कर रहे हैं। तो जो हमारा पहला माउंटेन पहला जो टॉपिक स्टार्ट होता है, उसको पढ़ने से पहले थोड़ा सा हमें अपने अर्थ के बारे में जानना होगा। तो हमारा जो अर्थ है, उसका जो अपर लेयर है, वो कई सारे प्लेट से बना है, जिसमें सारे प्लेट्स अपने मूवमेंट्स में होते हैं। ये मूवमेंट्स जो है नेचुरली होता रहता है, जिसके चलते कई बार हम लोग कई चीज़ों का बनना या बिगड़ना देखते हैं। बच्चों, ये जो मूवमेंट्स है, इसको समझने के लिए आपको समझना होगा कि जो हमारे प्लेट्स होते हैं, वो एक दूसरे से कई तरह से टच में होते हैं, एक दूसरे के टच में कई तरीके से आते हैं। ज़रा मेरे हैंड के मूवमेंट को आप देखें तो आपको समझने में आसानी होगी। ये मेरे दो हाथ हैं और अगर मैं मान लूँ कि ये दोनों के दोनों दो अलग अलग प्लेट्स हैं तो दो प्लेट्स एक दूसरे को जब क्रॉस करते हैं, एक इस डायरेक्शन में, दूसरा दूसरे डायरेक्शन में, इसको जो है हम लोग ट्रांसफॉर्म बाउंड्री कहते हैं। जब प्लेट्स का मूवमेंट कुछ इस तरह से होता है तो ये ट्रांसफॉर्म बाउंड्री बनाता है। लेकिन कभी-कभी एक दो प्लेट्स एक दूसरे से दूर चले जाते हैं तो ये हमारा डाइवर्जेंट बाउंड्री बनाता है। और कई बार दो अलग-अलग प्लेट्स एक दूसरे के पास आ जाते हैं, ये कन्वर्जेंट बाउंड्री बनाता है। बच्चों, ये तीन तरह की स्पेशल मूवमेंट्स होती हैं और ये प्लेट जो है अपने मूवमेंट्स के चलते कई चीज़ों का फॉर्मेशन करते हैं। जैसे ज़्यादातर हिमालय कन्वर्जेंट के चलते ही होते हैं। ये देखिए मेरा जो हाथ है इसको देख सकते हैं तो दोनों एक दूसरे के पास आए, धीरे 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 ये अप अपवर्ड उठते चले गए। ये जो है हमारा जो है कन्वर्जेंट बाउंड्री बनाते हैं, जिसके चलते बहुत सारे माउंटेन्स का निर्माण पूरे वर्ल्ड में हुआ है। हमारा हिमालय भी इसी कन्वर्जेंट बाउंड के बाउंड्री के तहत बना है। तो अब जो है आपको शायद पता हो कि हमारा जो इंडिया है ये बहुत पहले यूरेशियन प्लेट और इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट के टकराने के बाद हमारा ये माउंटेन बना है। अब माउंटेन से पहले अगर बात करें तो आपने कभी गोंडवाना लैंड की बात सुनी होगी। तो Gondwana land really India, Australia, South America, Antarctica और अफ्रीका, इन सभी का मिला हुआ एक कंबाइंड फॉर्म था। लेकिन धीरे धीरे चूँकि प्लेट्स में अपनी मूवमेंट्स होती हैं, मूवमेंट्स के चलते धीरे धीरे सभी कंट्रीज़ आज एक दूसरे से अलग चले गए। अब जो है हम सबसे पहले शुरू कर रहे हैं द हिमालयन माउंटेन, जो हमारा टॉपिक है। इस टॉपिक को हम देखेंगे द हिमालयन माउंटेन. हमारा जो हिमालयन माउंटेन है वो तीन पार्ट में डिवाइडेड है।
सॉरी थोड़ा इंटरप्शन के लिए। तो हमारा जो माउंटेन है उसके तीन रेंजेस हैं। जो हमारा पहला रेंज होता है वो हिमाद्री, जिसको हम इनर हिमालय भी कहते हैं, दूसरा हिमाचल, तीसरा जो है हमारा शिवालिक है। इन तीनों रेंजों का जो विस्तार है, जो फैलाव है, जो वो जम्मू कश्मीर से लेकर अरुणाचल प्रदेश तक है। यानी जम्मू से लेकर अरुणाचल तक ये तीनों के तीनों हिमालय हैं, कोई ज़्यादा कोई कम है। लगभग चौबीस सौ किलोमीटर, 2400 किलोमीटर तक फैला हुआ हमारा हिमालय है, जिसको हम तीन अलग-अलग पार्ट में करते हैं और इसको आसानी से समझते हैं। तो सबसे पहले हम इनर हिमालय जो हमारा हिमाद्री है उसके बारे में बात करें तो हमारा हिमाद्री जो है ये अरुणाचल प्रदेश के तरफ बहुत ज़्यादा फैला हुआ है और इसके जो माउंटेन्स है वो माउंट काराकोरम टू, जिसको हम के टू भी कहते हैं, माउंट एवरेस्ट, ये बड़े-बड़े जो माउंटेन्स हैं ये सब इसी में आते हैं। ये जो है सालों भर कवर्ड रहता है स्नो से, बर्फ़ से, लेकिन रियली ये बना हुआ है पत्थरों से। देखिए बच्चे, हिमालय जो होते हैं पत्थर और मिट्टी दोनों के बने होते हैं। तो हमारा जो अपर हिमालय है, सॉरी इनर हिमालय है, जो हिमाद्री है, ये स्टोन का बना हुआ है, ये पत्थर का बना हुआ है और नॉर्मल जनरली ये जो है ग्रेनाइट पत्थर का बना हुआ है। ग्रेनाइट आप समझते होंगे, घरों में किचन में जो आ, काले रंग का या हरे रंग का आ, पत्थर आपने देखा होगा वो ग्रेनाइट ही होता है। तो ये हमारा जो माउंटेन है वो ग्रेनाइट का बना हुआ है और इसमें जो हाइट है, लगभग जो हाइट होती है वो एवरेज हाइट 6000 मीटर तक की होती है। 6000 मीटर तक के इसमें एवरेस्ट माउंटेन्स पाए जाते हैं, 600 मीटर हाइट वाले मिलते हैं। इसके बाद जो सेकंड आता है हमारा वो हिमाद्री है, जिसको हम लोग लेसर हिमालय भी बोलते हैं। फिर से ध्यान देखिए, उसको लेसर हिमालय भी कहते हैं। और ये जो है लगभग सैंतीस सौ, थर्टी सेवन हंड्रेड से लेके फोर्टी फाइव हंड्रेड मीटर तक का ऊंचा होता है। और इसकी खासियत यह है कि इसमें बहुत सारी वैली मिलती है, घाटियाँ मिलती हैं, जो सुंदरता के लिए है। हर लोग वहाँ घूमना पसंद करते हैं। आपने वैली ऑफ कश्मीर सुना होगा, वैली ऑफ कांगड़ा सुना होगा, आपने कुल्लू मनाली का नाम सुना होगा, कुल्लू वैली। तो ये वैलियाँ जो होती हैं, वादियाँ जो होती हैं, वो खूबसूरत होती हैं, लोग वहाँ घूमना पसंद करते हैं, उसकी सुंदरता को देखना पसंद करते हैं। इसके बाद जो हमारा लास्ट है वो है शिवालिक। और ये जो है ग्रीनिश पार्ट होता है, क्योंकि यहाँ तक आते आते जो है बर्फ़ पिघल के पानी बन जाता है, तो इस वाले पार्ट में बहुत ज़्यादा हरियाली देखने को मिलती है। और हिमाद्री जो है लगभग 900 से लेके 1100 मीटर तक के हाइट्स का होता है और ये जनरली एलुवियल सॉइल का बना होता है। देखिए अब ये सॉइल का बना हुआ है बच्चे, पहले आपको मैंने कहा स्टोन का बना हुआ था हमारा हिमाद्री, अभी शिवालिक में आ गए तो ये सॉइल का बना हुआ है, एलुवियल सॉइल। आपको पता होगा नदियाँ अपने साथ एलुवियल सॉइल आती हैं। और इसमें बहुत सारे दून मिलते हैं, आपने दून को सुना होगा, देहरादून, पट्टी दून, आपका पाटली दून, आ, ये जो है और भी कई सारे दून्स आपको सुनने में या जानने में आते होंगे। तो ये सारे जो दून्स मिलते हैं ना, ये सब के सब हमारे शिवालिक में मिलते हैं। अब जो है हम थोड़ा सा इसको आगे बढ़ाएंगे।
अब हम बात करेंगे रेंजेस जो अलग अलग है। कल मैंने आपको ये बोला भी था कि ये देखिए हमारे इंडिया में जो है कंचनजंगा ये हो गया आपके, हमारे इंडिया में दूसरा जो है वो नंदा देवी है, तीसरा कामेत है, फिर उसके बाद जो है नमचा बरवा है। तो हमारे इंडिया की यही है और इनकी हाइट्स है, तो इसको याद करने की कोशिश करेंगे। हालांकि माउंट एवरेस्ट भी कर लेंगे, वर्ल्ड का हाईएस्ट पीक है, तो कोशिश करिएगा इसमें से चार पांच आप याद कर लें, क्योंकि हाँ लाइफ लॉन्ग याद ये काम आने वाली चीज़ें हैं, ऐसा नहीं है कि ये आज के लिए है। तो अब इसको जानने के बाद हमें जो है हिमालय का जो है डिवाइडेशन समझना होगा। ये, ये जो हिमालय है देखिए ये कश्मीर से लेकर लगभग जो है अरुणाचल प्रदेश तक है। ये जो है इसको हम चार अलग-अलग पार्ट में बांटते हैं। ये जो कश्मीर वाला पार्ट है, ये जो पूरा कश्मीर वाला पार्ट है, इसको हम पंजाब हिमालय कहते हैं। ये जो सेकंड पार्ट है इसको हम कुमाऊं हिमालय कहते हैं। तीसरा जो पार्ट है इसको हम नेपाल हिमालय कहते हैं, इसमें नेपाल का भी एरिया आ जाता है। और चौथा पार्ट ये, ये वाला जो पार्ट है ये, इसको हम आसाम हिमालय कहते हैं। और बच्चों आपने कई बार पूर्वांचल सुना होगा, पूर्वांचल ये नीचे का पार्ट देखिए अरुणाचल के नीचे, अरुणाचल के नीचे वाला ये वाला पार्ट, ये जो हमारा टोटल है इसको हम जो है पूर्वांचल हिमालय के नाम से जानने, जानते हैं। तो इनका जो डिवाइडेशन है वो नदियों के बेसिस पे है। आपका जो पहला है हमने कहा पंजाब हिमालय, तो ये जो है इंडस और सतलुज के बीच में आता है। इंडस रिवर और सतलुज रिवर के बीच में आपका जो एरिया आता है उसको हम लोकली पंजाब हिमालय के नाम से जानते हैं। और हमारा सतलुज और काली के बीच में, सतलुज और काली रिवर के बीच में जो एरिया आता है इसको नॉर्मली वहाँ के लोग जो लोकल वर्ड में बोलते हैं इसको कुमाऊँ हिमालय कहते हैं। और इसके बाद का जो एरिया है ये, ये पूरा नेपाल वाला एरिया, ये, ये वाला जो पूरा एरिया है वो काली रिवर और तीस्ता रिवर के बीच में पड़ता है और इसको जो है हम नेपाल हिमालय के नाम से जानते हैं। और इसके बाद का जो ये एरिया है ये पूरा का पूरा आसाम हिमालय है। तो ये अभी आपने देखा कि कैसे हम जो है अपने ही हिमाचल हिमालय को कई अलग-अलग पार्टों में डिवाइड कर देते हैं। अब ये चूँकि इसको जो हम कर देते हैं तो आप देखेंगे कि हमारा जो लेसर हिमालय है, ठीक, या जिसको हम जो है हिमाचल कहते हैं, इन सब के बीच में जो है कई सारे रेंजेस आते हैं, जिसमें हमने जो है पीर पंजाल को सुना है, जो कि अपने आप में जो है सबसे लॉन्गेस्ट रेंज है। आपने जो है धौलाधार पढ़ा है, आपने महाभारत रेंज पढ़ा है, और भी कई सारे ऐसे रेंजेस के बारे में सुना है या सुनेंगे जो इन सब एरियाज़ में आते हैं। अब ये जो रेंजेस हैं इनके अंदर बहुत सारी वैली हैं, जैसे अभी कश्मीर वैली मैंने कहा था, कांगड़ा कहा था, कुल्लू कहा था, ये सभी के सभी इन्हीं के बीच में आती हैं, जहाँ की बहुत सारे हिल स्टेशंस हैं, लोग जाना घूमना पसंद करते हैं। तो ये जो पीर पंजाल है जो लॉन्गेस्ट है आपका जो है महाभारता रेंज है, या आपका ये एक और रेंज है आपका कहाँ है, धौलाधार। इन तीनों को आप याद करने की बात करेंगे। बच्चों यहाँ पे ज़रा सा ध्यान दें, ये जो तीन हैं गारो खासी जयंतियाँ, गारो खासी जयंतियाँ, ये तीन अलग अलग हैं और तीनों जो है मेघालय में आती हैं। ये तीनों जो है अपने आप में बहुत फेमस हैं, इन्हीं के चलते वहाँ पे बहुत हद तक बरसात होती है। क्यों होती है, कैसे होती है, ये हम अगले वीडियोज़ में देखेंगे। Thank you.